हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप सब? आई होप कि आप सब बहुत अच्छे हैं। चलिए, तो हमारा टॉपिक चल रहा था pronoun, और pronoun में हम लोग टाइप्स पढ़ रहे थे। और इसके अंदर भी मैं बात करूं तो हम लोग पहले दो प्रोनाउंस देख रहे थे, टाइप्स देख रहे थे, पर्सनल pronoun और पॉजेसिव pronoun. उसमें सिर्फ एक केस रह गया है, वो और देख लेते हैं हम लोग, use of one, use of one, ठीक है। तो वन देखेंगे हम कि किस किस तरीके से हमारा काम कर सकता है। तो ये जो आज मैं आपको कॉन्सेप्ट कराने जा रही हूँ, ये वन का कॉन्सेप्ट कराने जा रही हूँ। इसके बाद आपका पॉजेसिव pronoun और पर्सनल pronoun जो है वो कंप्लीट हो जाएगा। तो अगर मैं बात करूँ वन की, तो स्टूडेंट्स ये जो है आपका एक एडजेक्टिव हो सकता है, या फिर मैं बोलूँ एक डेटर्मिनर का ये काम कर सकता है। एडजेक्टिव हो सकता है या फिर एक डेटर्मिनर का ये काम कर सकता है। और अगर ये एडजेक्टिव या फिर डेटर्मिनर का काम करेगा तो दैट मीन्स कि इसके बाद आपके पास क्या होगा, एक नाउन होगा। इसके बाद क्या होगा आपके पास, एक नाउन होगा। और ये जो नाउन होगा स्टूडेंट्स वो कैसा होगा आपके पास, सिंगुलर। ये जो नाउन होगा वो कैसा होगा, सिंगुलर, क्योंकि वन जो है एक, एक ही काउंटिंग को दिखाएगा और एक ही काउंटिंग को दिखाएगा, तो दैट मीन्स कि ये जो नाउन इसके बाद लिखा जाएगा वो कैसा लिखा जाएगा, सिंगुलर लिखा जाएगा। और अगर ये जो नाउन है वो सिंगुलर लिखा जाएगा तो दैट मीन्स कि जो वर्ब हम यूज़ कर रहे होंगे सेंटेंस में वो वर्ब भी कैसी यूज़ होगी आपकी, वो भी आपकी सिंगुलर ही यूज़ होगी, ठीक है। तो वर्ब भी आपके सिंगुलर, नाउन भी आपका सिंगुलर, और ये किस पर्पज से यूज़ होगा आपका, काउंटिंग पर्पज से यूज़ होगा। कैसे? फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि I have, I have one rupee, I have one rupee, मेरे पास एक रुपया है, ठीक है, मेरे पास एक रुपया है, तो दैट मीन्स काउंटिंग बता रही हूँ मैं, मेरे पास कितने रुपए हैं, एक। तो दैट मीन्स कि मैं यहाँ रुपीज़ नहीं लिख सकती क्योंकि मेरे पास वन जो है वो सिंगुलर है और नाउन भी मेरे पास यहाँ क्या होना चाहिए, सिंगुलर होना चाहिए, ठीक है। ऐसे ही अगर मैं बोलूँ कि one girl, one girl is are coming here, one girl is are coming here, that means मैं क्या कह रही हूँ कि एक लड़की जो है, एक लड़की यहाँ पे आ रही है, एक लड़की यहाँ पे आ रही है, तो वन के बाद जो नाउन लिखा जाएगा वो कैसा लिखा जाएगा, सिंगुलर। और अब लड़की एक ही है तो वर्ब की प्लूरल की कोई सेंस नहीं आती, हमें वर्ब भी कैसी लगानी पड़ेगी, सिंगुलर लगानी पड़ेगी। तो one girl is coming here. तो अगर हम दोनों ही सेंटेंसेस में देखें तो वन के बाद हम क्या लिख रहे हैं, एक नाउन लिख रहे हैं, और एक नाउन लिख रहे हैं तो दैट मीन्स ये जो वन है ये आपका क्या है, एडजेक्टिव है या फिर डिटर्मिनर है। जो डायरेक्ट आज का लेक्चर देख रहे हो पहले अपने पुराने लेक्चर्स को कंप्लीट कर लेना, तभी आज का लेक्चर शुरू करना, तभी आपको चीज़ें जो हैं वो समझ में आएंगी। तो एडजेक्टिव और डिटर्मिनर में क्या डिफरेंस है, डिटर्मिनर एडजेक्टिव का पार्ट होता है, ये सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी समझा चुकी हूँ, बता चुकी हूँ। तो सबसे पहला कॉन्सेप्ट जो है हमने वन का वो क्या देखा कि वन जो है वो काउंटिंग पर्पस के लिए यूज हो सकता है और उसके बाद जो नाउन लिखा जाएगा वो आपका सिंगुलर होगा, और जो यहाँ पे वन जो है वो आपका किसका काम कर रहा होगा स्टूडेंट्स, एडजेक्टिव का काम कर रहा होगा, ठीक है। तो ये सबसे पहला कॉन्सेप्ट है, आपने नोट कर लिया होगा, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा इसका।
इसके बाद बात करते हैं नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की कि नेक्स्ट हम वन को किस किस तरीके से यूज़ कर सकते हैं। चलिए, तो ये बात भी मैं आपको ऑलरेडी पढ़ा चुकी हूँ, लेकिन वन को हम अलग से पढ़ रहे हैं इसलिए मैं आपको करा रही हूँ। सबसे पहले हम किसको लिखते हैं, वन को। उसके बाद हम क्या लिखते हैं, ऑफ। उसके बाद हम क्या लिखते हैं, नाउन या फिर pronoun. इसके बाद क्या लिखते हैं, नाउन या फिर pronoun. मुझे एक बात बताइए स्टूडेंट, जब मैं सेंटेंस को इस तरीके से लिख रही हूँ वन ऑफ नाउन या फिर pronoun, तो यहाँ पे जो ये ऑफ है ये पोजेशन दिखा रहा होगा या सिलेक्शन दिखा रहा होगा। तो बिल्कुल वन ऑफ, मैं बोलूँ अगर one of the girls, one of the boys, that means कि जितनी भी लड़कियां हैं उनमें से एक लड़की, जितने भी लड़के हैं उनमें से एक लड़का। तो दैट मीन्स कि मैं सिलेक्शन दिखाना चाह रही हूँ कि जितनी भी लड़कियां हैं उसमें से एक, जितने भी लड़के हैं उसमें से एक। तो अगर मैं यहाँ पे आपसे वन की पार्ट ऑफ स्पीच पूछूं तो आपको नहीं लगता कि ये pronoun का काम कर रहा है, है ना? इसने किसका काम किया, pronoun का। अब मैं इसके बाद नाउन नहीं लिख रही हूँ। तो उन लड़कियों में से एक, उन लड़कों में से एक, दैट मीन्स कि लड़कियों में से हम लड़की को छांट रहे हैं और लड़कों में से हम लड़के को छांट रहे हैं। तो उन लड़कियों या उन लड़कों को ही रिप्रेजेंट करने के लिए हमने क्या यूज़ किया है, वन को यूज़ किया है। तो वन आपका यहाँ क्या हुआ, pronoun हुआ। ऑफ यहाँ क्या दिखा रहा है आपको, सिलेक्शन दिखा रहा है। तो मुझे बताइए ये जो नाउन या pronoun है ये सिंगुलर होना चाहिए या प्लूरल होना चाहिए या दोनों ही हो सकते हैं। अब यहाँ पे एक सिंगुलर नाउन को रख के देखो, मैं कह रही हूँ one of the girl, one of the girl. जब लड़की एक ही है तो हम सीधा ही बोल देंगे वन गर्ल। बात समझ में आ रही है? जब लड़की एक ही है तो हम सीधा ही बोल देंगे वन गर्ल। लेकिन मुझे यहाँ सिलेक्शन दिखाना है तो दैट मीन्स यहाँ पे जो नाउन आ रहा होगा या फिर यहाँ पे जो pronoun आ रहा होगा, अगर मैं बोलूँ वन ऑफ देम, उनमें से एक, तो यहाँ पे जो नाउन या pronoun आ रहा होगा वो हमेशा ही कैसा लिखा जाएगा आपका, प्लूरल लिखा जाएगा, क्योंकि यहाँ पे एटलीस्ट दो तो हमारे पास होने ही चाहिए। तो यहाँ पे दो तो हमारे पास होने ही चाहिए, तो इसलिए जो भी नाउन या pronoun आएगा यहाँ पे वो हमेशा ही कैसा आएगा स्टूडेंट्स, प्लूरल आएगा। कैसा आएगा, प्लूरल आएगा। अब इसके आगे, यहीं पे इससे आगे की बात कर रही हूँ, इसके बाद हमें एक वर्ब लिखनी है। अब मुझे बताइए वो वर्ब जो है वो सिंगुलर आनी चाहिए या प्लूरल आनी चाहिए। ये सारी चीज़ें मैं आपको ऑलरेडी बहुत अच्छे से पढ़ा चुकी हूँ। अब हमने इनमें से एक को सिलेक्ट किया है, तो जो हमारा, अगर मैं बात करूं मेन सब्जेक्ट कौन है, मैं कह रही हूं कि लड़कियों में से एक यहाँ आ रही है, तो आपने क्या बोला, लड़कियों में से एक यहाँ आ रही है, आपने ये नहीं कहा लड़कियों में से एक जो है आ रही हैं, हैं पे बिंदु नहीं लगाई। तो दैट मीन्स कि जो वर्ब आएगी वो आपकी कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी। क्योंकि अगर मैं इसको हटा भी दूं, अगर मैं इसको हटा भी दूं ऑफ द गर्ल्स को, तो मैं कह रही हूँ वन इज कमिंग, एक जो है आ रही है, चाहे वो कोई भी हो, ठीक है। तो दैट मीन्स हमारा जो मेन सब्जेक्ट है वो कौन है, वन। तो इसके अकॉर्डिंग ही ये वर्ब लगेगी और वर्ब जो है वो हमेशा ही कैसी आएगी, सिंगुलर आएगी। वहां पे वर्ब आपकी कभी भी प्लूरल नहीं होगी। तो सबसे पहले तो अगर मैं बात करूं तो यहाँ पे हमने किसकी बात की है, सिलेक्शन की। अब वन जो है पोजेशन भी दिखा सकता है, वो कैसे दिखा सकता है वो हम बाद में बात करेंगे, एक बार इसका एग्जाम्पल देखते हैं।
ठीक है, तो इसको नोट डाउन कर लीजिए एक बार, फिर आगे बात करते हैं, फिर मैं आपको एग्जाम्पल लिखती हूँ। फॉर एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल लिखिए, अगर मैं बोलूँ कि one, one of the girls, one of the girls, girl नहीं आएगा यहाँ पे, ये बात आपको समझ में आ गई होगी। One of the girls has have, has have done his या फिर her their work, has have done his her their work. तो मैं कह रही हूँ लड़कियों में से एक जो है, तो दैट मीन्स कि वर्ब हमारी सिंगुलर हुई, has done his her their. अब हिज तो आएगा ही नहीं क्योंकि यहाँ पे बात किसकी हो रही है, गर्ल्स की। देयर आएगा ही नहीं क्योंकि इनमें से हमने कितनी लड़कियों को सिलेक्ट किया है, सिर्फ एक लड़की को सिलेक्ट किया है, तो देयर भी नहीं आएगा। और यहाँ पे बात लड़कियों की हो रही थी तो लड़कियों में से हमने लड़की को ही चुना होगा, तो दैट मीन्स कि यहाँ पे अगर मुझे पोजेशन दिखानी है तो वो पोजेशन क्या यूज होगी स्टूडेंट्स, हर यूज होगी, क्योंकि गर्ल्स में से हमने एक लड़की को चूज किया है। बात समझ में आई? ठीक है, तो इस तरीके से हमें सेंटेंस को जो है वो सॉल्व करना है। तो पोजेशन हमारी जो ऐसे सेंटेंसेस में जब हम सिलेक्शन दिखाने की बात कर रहे हैं, तो जब हमें पोजेशन दिखानी हो तो हम ये देख लेंगे कि जो हमें नाउन गिवन है उसका जेंडर क्या है, उसका जेंडर क्या है, तो वहां पे हम क्या यूज, उसके जेंडर के अकॉर्डिंग क्या लगा लेंगे, पोजेशन लगा लेंगे। लेकिन हमने देखा है कि जब हमें जेंडर ना पता हो, जब हमें जेंडर ना पता हो तो हम प्रायोरिटी किसको देते हैं, हिज को। और उसके बाद अगर हिज गिवन नहीं है तो हम प्रायोरिटी किसको दे देते हैं, हर को दे देते हैं। और इट के यूज में लास्ट लेक्चर में आपने देखा होगा कि हम इट्स भी यूज कर सकते हैं। अब मैंने एक और सेंटेंस लिखा and that is one of them या फिर one of they has have, has have done, has have done his या फिर हर या फिर their work, has have done his her their work. अब सेंटेंस आपके पास ये है, तो दैट मीन्स कि मुझे यहाँ पे नहीं पता ये जो देम है या दे है, मुझे नहीं पता ये लड़के हैं या लड़कियां, मुझे इनके बारे में कुछ भी नहीं पता। लेकिन मुझे ये बताइए यहाँ पे ऑब्जेक्टिव फॉर्म आनी चाहिए या सब्जेक्टिव? तो बिल्कुल ऑब्जेक्टिव फॉर्म आनी चाहिए हमारे पास, क्योंकि प्रीपोजिशन अपने बाद ऑब्जेक्ट लेती है, प्रीपोजिशन अपने बाद ऑब्जेक्ट लेती है। तो मैं कह रही हूँ कि उनमें से एक, उनमें से एक जो है वो अपना काम कर चुका है, तो दैट मीन्स वर्ब हमारी कैसी रहेगी, हमेशा ही सिंगुलर रहेगी। अब बात आती है कि पोजेशन क्या लगाएं हम, तो देयर पोजेशन तो लगेगी नहीं क्योंकि इनमें से मैंने एक को सिलेक्ट किया है, तो बच गया हमारे पास क्या, हिज और हर। तो पहली प्रायोरिटी हम किसको देंगे, हिज को, और हिज हमें गिवन नहीं है तो प्रायोरिटी किसको देंगे, हर को। ये हम ऑलरेडी सीख चुके हैं कि इसके पीछे का रीजन क्या है, मेल डोमिनेटिंग सोसाइटी, पुरुष प्रधान देश। तो जब हमें जेंडर ना पता हो तो हम हिज को प्रायोरिटी दे देंगे, हर को बाद में रख लेंगे। और जब हमें जेंडर जो है सीधा सीधा दिख रहा है कि इसका जेंडर जो है वो क्या होना चाहिए, तो उसके अकॉर्डिंग हम क्या लगा लेंगे, उसकी पोजेशन को यूज़ कर लेंगे।
तो आई थिंक ये बात आपको समझ में आ गई है। तो अगर मैं यहाँ पे बोलूँ तो यहाँ तो लड़कियों में से ये एक था और यहाँ पे वन जो है वो कैसे जेंडर को दिखा रहा है स्टूडेंट्स, यहाँ पे कैसे जेंडर को दिखा रहा है, आपके कॉमन जेंडर को दिखा रहा है, क्योंकि हमें यहाँ पे जेंडर पता नहीं लग रहा देम की वजह से। तो यहाँ पे हमें जेंडर का पता नहीं लग रहा देम की वजह से, तो यहाँ पे वन जो है वो कॉमन जेंडर को शो कर रहा है। तो आई थिंक ये बात जो है आपको समझ में आ गई होगी। इसको एक बार नोट डाउन कर लीजिए, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, फिर हम नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की बात करते हैं। चलिए स्टूडेंट्स, इसके बाद नेक्स्ट कॉन्सेप्ट देखिए कि नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो है वो क्या कहता है। नेक्स्ट कॉन्सेप्ट जो है वो क्या कहता है, इसके बाद हमें वो देखना है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट कॉन्सेप्ट की हम बात करते हैं। तो दैट मीन्स कि मैंने लिखा वन, मैंने लिखा वंस और मैंने लिखा वन। अभी देखो, अभी हम सिलेक्ट क्या कर रहे थे कि हम पर्टिकुलर की बात कर रहे थे। दैट मीन्स कि लड़कियां थी तो लड़कियों में से एक, लड़के थे तो लड़कियों, लड़कों, लड़कियों, लड़के में से एक, स्टूडेंट्स थे तो स्टूडेंट्स में से एक, इस तरीके से हम बात कर रहे थे। लेकिन अब जो है वन वो पर्टिकुलर के लिए यूज नहीं हो रहा। दैट मीन्स कि लड़कियों की बात की हमने तो लड़कियों में से लड़की को ही सिलेक्ट करेंगे, लड़कियों में से लड़के को थोड़ी ना सिलेक्ट कर लेंगे। तो दैट मीन्स वहां हम पर्टिकुलर की बात कर रहे थे। लेकिन जब हम किसकी बात करें, फॉर ऑल, सभी की, चाहे वो लड़के हों चाहे लड़कियां हों चाहे कुछ भी हो, दैट मीन्स कि हमें सभी की सेंस आ रही है, जनरल सेंस आ रही है फॉर ऑल। तो जो वन है वो आपके सेंटेंस के सब्जेक्ट का काम कर सकता है, वो आपके सेंटेंस का किसका काम कर सकता है, सब्जेक्ट का काम कर सकता है। तो इस सब्जेक्ट के लिए जब हम जनरली बात कर रहे हैं सभी की, इस सब्जेक्ट के लिए अगर मुझे पोजेशन यूज़ करनी है स्टूडेंट्स, तो अब पोजेशन जो है हम हिज, हर या देयर या फिर इट्स यूज़ नहीं करेंगे। अब इसके लिए पोजेशन क्या यूज़ होगी, वंस। मैंने एपोस्ट्रोफे एस लगाया है, क्या लगाया है, एपोस्ट्रोफे एस लगाया है। और यही वन जो है जब सभी की बात कर रहा है तो यही सेंटेंस का आपके ऑब्जेक्ट भी हो सकता है। तो ये आपके सेंटेंस का सब्जेक्ट भी बन सकता है, ये आपके सेंटेंस का ऑब्जेक्ट भी बन सकता है। और इसके लिए जो पोजेशन यूज़ होगी वो क्या यूज़ होगी, वंस यूज़ होगी एपोस्ट्रोफे एस के साथ। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूं कि one should, one should respect, one should respect one's elders, one should respect one's elders. तो हम यहाँ क्या कह रहे हैं कि यहाँ पे हमें हम एक पर्टिकुलर किसी की बात नहीं कर रहे हैं, हम कह रहे हैं कि सभी को जो है वो अपने एल्डर्स की रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो दैट मीन्स यहाँ पे जो वन है वो फॉर ऑल की सेंस दे रहा है, सभी की सेंस दे रहा है। तो वन हमारे यहाँ पे अगर मैं बात करूँ सेंटेंस का क्या है आपके सेंटेंस का सब्जेक्ट, और इसके लिए मुझे आगे क्या चाहिए थी, पोजेशन चाहिए थी कि सभी को अपने एल्डर्स की जो है वो रिस्पेक्ट करनी चाहिए। तो यहाँ पे मैं अब हिज हर यूज़ नहीं करूँगी क्योंकि यहाँ पे पर्टिकुलर की, एक पर्टिकुलर की बात नहीं हो रही है, यहाँ पे फॉर ऑल की सेंस आ रही है। तो यहाँ पे पोजेशन में क्या यूज़ करूँगी, वंस यूज़ करूँगी। तो ऐसा आप कोई भी सेंटेंस बना लीजिए। फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बोलूँ कि one should, one should keep, one should keep one's promise, one should keep one's promise, that means कि सभी को अपने प्रॉमिस जो है वो पूरे करने चाहिए। तो वन यहाँ पे क्या हो गया, सभी की सेंस दे रहा है, तो ये आपके सेंटेंस का सब्जेक्ट बन गया। और वंस मुझे यहाँ पोजेशन चाहिए थी तो मैं हिज हर नहीं लगाऊंगी क्योंकि पर्टिकुलर की बात नहीं हो रही है, तो इसने क्या शो कर दिया, पोजेशन शो कर दिया। तो जब आप फॉर ऑल के लिए, सभी के लिए आप वन को यूज कर रहे हैं तो उसके लिए पोजेशन हम हमेशा ही वंस यूज करेंगे स्टूडेंट्स, कभी भी पोजेशन जो है आपकी वो हिज हर यूज नहीं होगी। तो आई थिंक ये कॉन्सेप्ट जो है आपको वन का वो क्लियर हो गया है। ये लिख लीजिए एक बार, फिर आगे बात करते हैं। चलिए, तो ये बात आपको समझ में आई, आपने नोट कर लिया होगा, स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। और एक बार स्टूडेंट्स वीडियो को पॉज करके जो है ना सेंटेंस को सॉल्व करने की कोशिश जरूर किया करो, क्योंकि उससे आपका जो है कॉन्फिडेंस लेवल जो है वो बूस्टअप होगा कि हम क्वेश्चन को सॉल्व कर भी पा रहे हैं या नहीं। ठीक है, इसके बाद मैं बात करूं अगर, तो हमें पता है वन जो है वो क्या होता है, सिंगुलर। वन जो है वो किसको दिखाता है, सिंगुलर को। तो मुझे अगर इसका प्लूरल यूज करना है तो प्लूरल क्या यूज होगा स्टूडेंट्स, वंस विदाउट एपोस्ट्रोफे। जब हमने एपोस्ट्रोफे लगाया था तो वो पोजेशन दिखा रहा था, क्या दिखा रहा था, पोजेशन दिखा रहा था। लेकिन अब मुझे वन का प्लूरल यूज करना है तो प्लूरल यूज करना है तो मैं उसके लिए क्या यूज करूंगी, वंस यूज करूंगी। फॉर एग्जाम्पल ध्यान दो मैं क्या कहना चाह रही हूं। अगर मैं बोलूं कि दिस इज दी, या फिर ऐसे लिखो, प्लूरल बनाना है ना हमें, तो ध्यान दो कि मैं क्या कहना चाह रही हूं कि these are the new books, these are the new books, those are the, those are the old books, these are the new books and those are the old books. तो मेरा रिपीट क्या हो रहा है, बुक्स रिपीट हो रहा है। दैट मीन्स मैं इसकी रिपीटेशन को खत्म करना चाहती हूँ और मुझे यहाँ पे क्या दिख रहा है, बुक्स प्लूरल में दिख रहा है, तो इस बुक्स की जगह मैं क्या यूज कर सकती हूँ, वंस यूज कर सकती हूँ। सिंगुलर होता, मान लो मैंने ये लिखा होता this is the new book and that is the old book, तो बुक को मैं किससे रिप्लेस कर देती, वन से। लेकिन मैं यहाँ पे ज़्यादा की बात कर रही हूँ तो मैंने वन की जगह क्या यूज़ कर लिया स्टूडेंट्स, वंस यूज़ कर लिया। तो जब हमें वन का प्लूरल दिखाना हो तो हम उसकी जगह पे क्या यूज़ कर लेते हैं, वंस यूज़ कर लेते हैं विदाउट एपोस्ट्रोफे, क्योंकि एपोस्ट्रोफे तो पोजेशन को दिखाता है। ठीक है, ऐसे ही अगर मैं आपको एक सेंटेंस और बोलूँ और मैं लिखूँ अगर we should, we should practice, not only we should practice not only these questions, not only these questions but also, but also those. अब मुझे बताइए यहाँ पे वन आना चाहिए या वंस आना चाहिए? दैट मीन्स कि मैं कह रही हूँ कि सिर्फ हमें इन क्वेश्चंस को, इन क्वेश्चंस की प्रैक्टिस नहीं करनी चाहिए, हमें उनकी भी प्रैक्टिस करनी चाहिए। तो दैट मीन्स क्वेश्चंस यहाँ पे ज़्यादा हैं और ज़्यादा हैं तो मुझे यहाँ पे प्लूरल फॉर्म चाहिए, तो यहाँ हम वन यूज़ नहीं करेंगे, वन की प्लूरल फॉर्म को यूज़ कर लेंगे एंड दैट इज वंस। वो प्लूरल फॉर्म क्या होगी आपकी? वो प्लूरल फॉर्म होगी वंस। तो आई थिंक ये बात जो है आपको समझ में यहाँ पे आ गई है। चलिए इसको नोट डाउन कर लीजिए, फिर आगे बात करते हैं। तो इस तरीके से आपके ये जो सारे हैं ये किसके कॉन्सेप्ट थे? वन के कॉन्सेप्ट थे। ये सारे कॉन्सेप्ट आपको अपने दिमाग में रखना है कि कब ये सिलेक्शन दिखा रहा है, कब पोजेशन दिखाना है। पोजेशन सभी के लिए दिख रहा है तो हमें वंस यूज़ करना है, जब पर्टिकुलर की बात हो रही है तो हिज हर यूज़ कर सकते हैं हम लोग। एक और वर्ड होता है हमारे पास वंस, इसकी प्रोनाउंसिएशन तो सेम है लेकिन स्पेलिंग अलग है, ओ एन सी ई। और वंस का मतलब पता है आपको, एक बार, एक बार की बात कहते हैं ना, once upon a time, once upon a time, एक समय की बात। Once there was a lion, वहाँ पे एक लोयन था। तो हमने स्कूल में देखा होगा कि हम कैसे स्टोरीज लिखते थे, पैराग्राफ लिखते थे, तो उसमें जो है जब एक बार की बात हो रही है कि कुछ बता रहे हैं हम, तो वहाँ पे कौन सी स्पेलिंग यूज़ होती है, ओ एन सी ई। तो अगर एग्जाम्पल लिखना चाहो तो बेशक लिख लो, मुझे बताओ यहाँ पे क्या लगाना चाहिए। Once there was, once there was a lion, वहाँ पे एक लोयन था। एक बार की बात है कि वहाँ पे एक लोयन था, तो यहाँ पे क्या लगेगा, ओ एन सी ई लगेगा। वंस की यहाँ हमारे पास कोई भी सेंस नहीं है। तो जब इस तरीके से यूज़ हो रहा हो तो हमें ये वाली स्पेलिंग को यूज़ करना है। तो आई थिंक चीज़ें जो हैं वो आपको यहाँ पे क्लियर हो गई हैं। इसको एक बार नोट डाउन कर लीजिए, फिर आगे बात करते हैं। चलिए स्टूडेंट्स, तो इसके साथ जो है आपके pronoun के पहले दो types, that is personal pronoun and possessive pronoun, उसके जितने भी कॉन्सेप्ट, मैक्सिमम जितने भी कॉन्सेप्ट आपसे पूछे जा सकते हैं वो सारे मैंने आपको यहाँ पे करा दिए हैं। नेक्स्ट लेक्चर से हम नया टाइप स्टार्ट करेंगे, ठीक है। तो पर्सनल pronoun और पॉजेसिव pronoun को बार-बार रिवाइज कर लेना, फिर भी कोई दिक्कत आ रही है तो एक बार वीडियो को दोबारा देखें, और अगर वीडियो देखने के बाद भी कोई प्रॉब्लम रह जाती है, कुछ इशू रह जाता है कि हमें ये चीज़ समझ में नहीं आई, तो कमेंट सेक्शन में मुझे कमेंट करके बताएंगे ज़रूर कि क्या आपको दिक्कत रह गई है, ठीक है। और स्टूडेंट्स वीडियो को शेयर जरूर कर दिया करो ताकि जो स्टूडेंट्स हैं मैक्सिमम स्टूडेंट्स इसका बेनिफिट उठा सकें, और मैं पूरा कोर्स आपको यहाँ पे कराने वाली हूँ तो इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दें। और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब ना किया हो वो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, ठीक है। और बेल नोट, बेल वाला जो बटन है उसको प्रेस कर लें ताकि आपको नोटिफिकेशन मिलती रहे कि किस टाइम जो है वो क्लास हो रही है, ठीक है ना। और अगर आपको वीडियो पसंद आ रही है तो लाइक भी ज़रूर करके जाएं, ठीक है। तो स्टूडेंट्स पढ़ते रहिए, अपना रिवाइज करते रहिए। देखो प्रैक्टिस की बात तब आती है, एक स्टूडेंट ने कमेंट किया था कि ना प्रैक्टिस मैम इंग्लिश के जो प्रीवियस ईयर्स के क्वेश्चंस है वो प्रैक्टिस करा दो। तो मुझे एक बात बताइए स्टूडेंट्स, वो मैं अगर प्रैक्टिस कराने बैठूंगी, अगर मैं मान लो प्रैक्टिस कराती हूँ उनकी, तो दैट मीन्स कि आपको एक बार मैं पढ़ा रही हूँ तो एक बार मुझसे थ्योरी तो कंप्लीट करनी चाहिए ना, अपने कॉन्सेप्ट तो बिल्ड करने चाहिए ना, तभी तो हम क्वेश्चन को सॉल्व कर पाएंगे। कि मान लो मैं यह क्वेश्चन सॉल्व कर रही हूँ और मैं मतलब उस क्वेश्चन को फिर मुझे उसका कॉन्सेप्ट बताना पड़ेगा, उसके पीछे का कॉन्सेप्ट बताना पड़ेगा। लेकिन जब मैं प्रैक्टिस करा रही हूँ और मैंने वो कॉन्सेप्ट ऑलरेडी आपको करा दिया है, तो दैट मीन्स मैं ये कह सकती हूँ कि भाई नाउन के टॉपिक्स देख लो, वहाँ पे मैंने ये कॉन्सेप्ट कराया है, तो दैट मीन्स मैं क्वेश्चन को सीधा सॉल्व करा रही होंगी। लेकिन अभी जस्ट मैंने अपने इनको क्लासेस को स्टार्ट किया है और मैं आपके कॉन्सेप्ट बिल्ड कर रही हूँ, तो पहले प्रैक्टिस कराने का कोई बेनिफिट नहीं है। एक बार हमारे कॉन्सेप्ट तो बिल्ड हों तभी तो हम प्रीवियस ईयर्स को सॉल्व कर पाएंगे। तो प्रीवियस ईयर्स के पीछे ना भागो, देख लो क्वेश्चन किस टाइप का आ रहा है, लेकिन प्रीवियस ईयर्स के पीछे ना भागो। अगर आप बिल्कुल ही बिगनर हैं, अगर आपने चीज़ें इस तरीके से नहीं सीखी हैं और अगर आप सोचते हैं कि नहीं इंग्लिश हमारी इतनी स्ट्रॉन्ग नहीं है, तो पहले अपने कॉन्सेप्ट्स को बिल्ड करो, उसके बाद प्रैक्टिस सेट या उसके बाद प्रीवियस ईयर्स पे क्वेश्चंस को सॉल्व करने की कोशिश करना। तो पहले अपने इन कॉन्सेप्ट्स को बिल्ड करो। तो साथ साथ बस मैं जो आपको पढ़ाती जा रही हूँ ये आपको साथ साथ पढ़ते हुए चलना है, ठीक है। स्टूडेंट्स को क्या होता है कि हाँ मैडम ने पढ़ा दिया बस आगे तो मैडम ऐसे ही बोल रही होंगी कि सब्सक्राइब कर देना ये वो, ऐसी बात नहीं है, ठीक है। तो आपको ये चीज़ें जो हैं जो मैं बताती हूँ लास्ट तक वीडियो देखा करो कि वहाँ से भी आपको बहुत सारी चीज़ें जो हैं वो पता लगने वाली होती हैं, ठीक है ना। तो सिर्फ कॉन्सेप्ट को अपने बिल्ड करते जाइए, जब हमारे टॉपिक्स कंप्लीट हो जाएंगे तो फिर मैं आपको प्रीवियस ईयर्स भी कराना स्टार्ट करूंगी। तो अभी जो मैं आपको पढ़ाती जा रही हूँ बस साथ साथ पढ़ते जाइए, उनको रिवाइज करते जाइए, ठीक है। चलिए, थैंक यू क्लास।